हेलो फ्रेंट्स आपका स्वागत एक्स्प्लेंट में बैंकिंग के फॉम फिलप वाले सीरीज में जहां पे हम आपके बैंकिंग को आसान बनाने की पूरी कोसिस करते हैं आपके खाल कोम साथ कर्या का नामिैंग के इस पॉपर में आप लिधे जमा करेंगे इसके नीचे में आप़े अपने और लास्ट टेंव और 理कली इस तरह से अरेंज करके लिखे दें के राड स्रव में आपको अपना डेट बर्थ लिखना और उसके नीचे के ऑप्सन में आपको अपना êm का पूरा का पूरा number लिख देना है इसके रच्शर में आप अपना चाहे तो hand card का number mention कर सकते हैं और इसी के नीचे में यहाँ पर आपको base branch लिखना यानि कि आपका bank account किस branch में है उस branch का नियम यहाँ पे आप mention कर दे अब यहां पे आपको options मिल जाएंगे जहां पे आप अपना mobile number mention कर सकते हैं तो सबसे उपर में आपको existing mobile number लिखना है यानि कि अभी तक आपका जो भी mobile number register था उस number को यहां पे आपको mention कर देना है उसके नीचे में आप आगे के number को हटा के अपना new mobile register करवाना चाहते हैं रिजन mention करने के बाद नीचे में आपको आपका communication के लिए address लिखना पड़ेगा तो आपका जो भी bank account में communication का address दिया हुआ हुआ है वो पूरा-पूरा address लिख दे और नीचे में यहां आपको अपना signature करना है जो कि आपके bank account में जिस भी टाइप का signature किया हुआ हो सेम signature यहां पर आप कर दें और signature के नीचे में ही आपको date लिखने का option मिल जागा तो यहां पर आप अपना वो date mention करें जिस date को आप इस form को अपने branch में submit करेंगे उसके बाद के सारे option को आप blank छोड़ दे क्योंकि यह पूरी तरह से bank के यूज के लिए होती है इतना option fill up करता ही आपका यह form fill up complete हो जाता है I hope आपको information मिल गया होगा इसलिए इस वीडियो को like, share, comment जरू से कर दें और साथ ही अगर इस चनल का अभी तक आपने subscribe ने किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें उस पेल आइकन को रवना बिल्कुल की ना बोले थांक्स पर वाचिंग इस वीडियो मिलते हैं अगले banking information के साथ